हेलो स्टुदेंट्स, वेलकम तो माय यूट्यूब चैनल, आज हम लोग क्वेश्टन 14 स्टार्ट करेंगे आज क्वेश्टन 14 श्याम परचेस्ट अंई एर परचेस्ट भेशी सेट ऑफ 29 इंच स्क्रीन का एक टीवी परचेस्ट कर रहा है इस परचेस्ट प्राइस वाज रुपीज 35 थायंट, इसका परचेस्ट प्राइस 35 थायंट है He make payment in falling wage वे payment कैसे कैसे कर रहा है At the time of delivery of TV set Means at the time of agreement 7000 payment कर रहा है ये हो गया Down payment After 1 year 14000 After 1 year means का सकते है At the end of 1st year कितना payment हो रहा है 14000 After 2 year 7000 After 2 year means At the end of 2nd year 7000 payment हो रहा है After 3 year 7000 After 3 year means यहाँ पर मीनिंग है At the end of 3rd year 7000 payment हो रहा है और total payment हो रहा है 35000 Cash price of TV set इस रुपीज 30800 Cash price of TV set है 30800 रुपीज Cash price रुपीज 30800 Higher purchase price Down payment है 7000 First installment 14000 Second installment 7000 Third installment 7000 Add कर के 35000 Interest 35000 Minus 30800 4200 यह इंट्रेस्ट है और यहाँ Interest Installment में Include है हमारे question में Cash price दिया हुआ है 30800 Higher purchase price दिया हुआ है 35000 और Amount of installment भी दिया हुआ है लेकिन Rate of interest नहीं दिया हुआ है तो किस Installment में कितना Interest Include है यह कैसे calculate करेंगे आई देखते हैं हम लोग यहाँ पर Interest calculate करेंगे Proportion Method से आई देखते हैं कैसे होगा Down payment है 7000 First installment 14000 Second installment 7000 Third installment 7000 जब down payment हो गया तो Unpaid amount कितना है 14 Plus 7 21 Plus 7 28 यहाँ पर Installment Number 1 Unpaid amount कितना है 28,000 35,000 है Higher purchase price उसमें 7000 Down payment हुआ तो कितना आया 28,000 28,000 अठाईस अजा यह उसके बाद Second जब हम लोग जब हम लोग अट दे इंड आफ फॉस्ट यहर फॉस्ट इंस्टार्मेंट 14,000 पे कर दिये तो कितना Unpaid amount है 28,000 माइनस 14,000 Unpaid amount है 14,000 28,000 जब लोग At the end of second year Second installment पे कर दिये तो उसके बाद कितना Unpaid amount आएगा 14,000 माइनस 7,000 जब at the end of second year second installment पे किये तो बालेंस इमांट यांपेड इमांट कितना 14-7, 7000 जब लोग डॉन पेमेंट पे किये तो उसके बाद कितना डियू रहे 28,000 जब at the end of first year 14,000 पे हुआ तो उसके बाद कितना डियू रहे 28-14,000 जब at the end of second year second installment पे कितना डियू रहे 14-7, 7000 तो हम लोग इंट्रेस्ट को इमांट आफ इंट्रेस्ट रॉपीस 4,200 को इस प्रोपर्शन में इस रेशियो में इलॉकेट कर देंगे डिस्टिबूट कर देंगे बाढ़ देंगे कैसे देखते हैं पैर इसको आइड करेंगे इमांट आफ इंट्रेस्ट को इस प्रोपर्शन में इलॉकेट कर देंगे तो इस रेशियो में इलॉकेट करेंगे मिन्स आई देखते हैं 4,200 अपान 49,000 इंटू इंटू 28,000 फर्स्ट यर में स्टेप से सेकेंड यर में इंटू 4200 अपान 49,000 इंटू 14,000 यहां पर यहां 2400 यहां 1200 यहां 1200 यहां इंटू 7000 यहां 800 इंटू 7600 इस तैप से इंटू 4200 चाष्ट रेस कैसे कल्कुलिए ओगा? इंस्तॉल्में इंस तूर्म इंस इंटू 1 इंस रेमिंट यहां परस्ट इंस्तॉल्मेंट कितना प्यों मेंट को रहा है? 14,000 minus interest 2,400 11,600 second installment has 7,000 minus interest 1,200 yata 5,800 third installment has 7,000 minus 600 interest yata 6,400 और ये तीनों का सम आता है 23,800 तो cash price 7,000 जो down payment है plus 23,800 30,800 step C cash price अव या अव इन से दीनों higher encours higher पॉसर्दराई पॉसर्दराई चान है prepare करिंगा Archे direction वार्व्यडब्ट रच्छाई है स्फेवचर श्रा स्वेड़्य ना। यह वह रचाई है वन्द वक्सफ्रच्छाई है वक्साई हरी अर्वन्द रिक्षाई है first entry when assets purchased, यहार TV है, था वें TV परचास, TV एकांट एविट तो हायरे वेंडर तो हायरे वेंडर एकांट एकांड है, था थाइज़ एकांड एकांड जाइज तुद यहार पर देत मेंचन नहीं है, तो हम लुग डेट और यह को इग्नोर कर देंगे, बस फस्ट जिर सेकंडिर स् आशाल करते सुमोले सुना इयद से लेचलन पने डशाट प्रिक टाँएeger ज дав वेरी डिर्वा टाटेजित कर्णाऽ rental गर्विकिन दामको Sutas प्रजमिंड ए्रेकं दोखiza and कि 1 बंट इन धन ता प्राइं पी इत्रेकं इत्रेकंद हम पान तेयर हम दिर का अद घ्सटैलम नियंद पrage ol इंटांद बिक्त। अ किध सट्जमिनs कर Mush I डेप्रिसेशन है नहीं इग्नॉर कर देंगे इंट्रेस्ट को पील में ट्रांसफर होगा तो इसमें पॉस्टिंग नहीं होगा इसलिए उसको भी इग्नॉर करेंगे आए बैलेंसिंग फस्ट रिर कम्प्लिट 33,200 33,200 12,200 2-Balance-UD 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 Becoming due at the end of second year interest account debit to higher vendor Interest कामान तो higher vendor account created by interest Amount-1200 बार अस्ट 2nd installment paid at the end of second year Higher vendor account debit to bank Second installment 7,000 है Second year Second year complete balancing होगा 13,400 13,400 6,400 2-Balance-UD 3-Balance-UD Buy balance-UD 6,400 Main interest is becoming due at the end of third year Interest account debit to higher vendor Higher vendor account created Buy interest $600 $600 Win At the end of third year third installment paid entry Higher vendor account debit to bank Higher vendor account debit $700 7,000 Question complete Okay, thank you